Gyan आश्रम को सब्सक्राइब करें और सारी नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाएँ।
जय हिंद दोस्तों, Gyan आश्रम में आप लोग का स्वागत है। बिहार बोर्ड के बच्चों को जो है माइक्रो इकोनॉमिक्स का लगभग लगभग सारे क्वेश्चन दिए जा चुके हैं और ये आखिरी चैप्टर है जो आपका जो है आखिरी तो है, लेकिन अब इसको ये नहीं कि ये बहुत ही कम इंपॉर्टेंट है। हमने बोला था कि आपने वहां तक पढ़ लिया तो हंड्रेड परसेंट तैयारी है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि ये जो है बहुत ही कम इंपॉर्टेंट, भाई इससे भी क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, इसलिए इसको भी तैयार कर सकते हैं। जाहिर सी बात है आप कुछ क्वेश्चन छोड़ सकते हैं, इसलिए हमने बोला था कि वहां तक मैं आपका हंड्रेड परसेंट तैयारी है, लेकिन क्यों छोड़ेंगे, हम तो चाहेंगे कि आपका पूरा का पूरा है, आपको उनमें से चुनना रहेगा कि हम सबसे अच्छा कौन सा लिख सकते हैं, ठीक है, इसलिए हंड्रेड जो है क्वेश्चन की तैयारी हम कराते हैं, पूरी तरह से क्वेश्चन की तैयारी करते हैं, अथवा में आपको जो छोड़ने का भी ऑप्शन रहे उसको भी आप कर सकें, ऐसे आपकी तैयारी कराई जाती है। तो चैप्टर नंबर पांच की बात करते हैं और इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देखने से पहले हम यही बोलेंगे, जैसा आप लोग जो है शेयर कर रहे हैं, जैसे आप लोग वीडियो को लाइक कर रहे हैं, उसी तरह आप लोग करते रहें और भी बच्चों का बिहार बोर्ड के हमारे चैनल के साथ जोड़ते रहें और ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग वीडियो को शेयर करते जाएं। और अभी तक तैयारी आप लोग की जबरदस्त चल रही है, कमेंट से भी पता चल रहा है, ठीक है। तो चलिए हम लोग बात करते हैं इस चैप्टर में कौन कौन से इंपॉर्टेंट हमारे जो है क्वेश्चन होने वाला है। देखिए, तो सबसे पहला हम लोग का इस चैप्टर का नाम जो है उसका है मांग और पूर्ति वक्रों के उपकरणों का सरल प्रयोग, यानी मांग और पूर्ति के द्वारा जो है कैसे कीमत पे प्रभाव होता है, यही इस चैप्टर में हमें पढ़ना है, उसका किस तरह से प्रयोग करते हैं। तो इसके अंतर्गत हमारा जो पहला क्वेश्चन है, और ये पहला क्वेश्चन ही बहुत ज्यादा जो है इंपॉर्टेंट है, बात समझ में आया। इसके साथ हमारा जो पहला क्वेश्चन है, यही क्वेश्चन हमारा बहुत इंपॉर्टेंट है, क्या है, मांग और पूर्ति में परिवर्तन का संतुलन कीमत पर प्रभाव बताइए। एक्चुअल में यही एक लौता ही समझ लीजिए इस चैप्टर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये आपका जो है पढ़ना है और कैसे पढ़ना है, मांग और पूर्ति का कीमत, संतुलन कीमत पर प्रभाव, यानी जब मांग केवल बदलेगा तब, जब केवल पूर्ति बदलेगा तब, तो किस तरह से ये प्रभावित करता है अच्छे तरीके से, या जब दोनों बदलता है तब। इसलिए इस चैप्टर को जो है, इस चैप्टर में यही मेन बात ही है, और इसको आपने पढ़ लिया तो समझ लीजिए सब कुछ पढ़ लिया, ठीक है। तो ये आप तैयार कर लेंगे। और इसके बाद आपका जो है लास्ट क्वेश्चन क्या है, बाजार कीमत और सामान्य कीमत में अंतर बताइए। और ये कंफर्म है कि ये भी क्वेश्चन आपके बोर्ड में आना ही आना है, लगभग लगभग हर साल पूछा जाता है, ठीक है। तो चलिए हम लोग का जो है माइक्रो इकोनॉमिक्स की पूरी तैयारी हो गई, पूरी क्वेश्चन बता दिया गया और आप लोग याद करते चल रहे हैं, आपका बोर्ड जो है बहुत जबरदस्त जाएगा, हमें पूरा विश्वास है। तो सब लोग को जो है बेस्ट ऑफ लक, अच्छे तरीके से एग्जाम देते रहिए, साथ ही साथ वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। आपको जो है कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट करके जरूर बताइए। मिलते हैं हम लोग जो है नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम लोग मैक्रो इकोनॉमिक्स की बात करेंगे और लगातार उसके भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको मिलते जाएंगे। इसी तरह एक एक दो दो तीन तीन घंटे के गैप में जो वीडियोज आपको मिल रहा है, ठीक है। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye, जय हिंद।